अरावली विहार थाना शेतर के मालवी नगा चोराए पर बस में चड़ते समय महिला का पर्स पार हो गया जसमर पीडित महिला ने अरावली विहार थाना में चोरी होने का मामला दर्स करवाया है पीडित महिला ने बताया कि वह मालवी नगर चोराये पर खड़ी होकर बस का इंतजार कर रही थी उसी दोरान बैग से किसी ने पर्स निकाल लिया पर्स चोरी का पता जब चला जब वह बस में बैठ गई पर्स में लगबग 8000 रुपे दो सोने की अंगू थी तीन ATM कार्ड, चार आधार कार्ड, पांच पैन कार्ड, स्कूटी की आरसी थी उसके बाद महिला अरावली विहार थाने पर पहुँची और उपलिस को मामले से अवगत कराया मैं मालवी नगर चोराए पर खड़ी थी, बैग मैंने टाका हुआ था, तो पीछे से किसी ने बैग कीचेन खोल कर पर्स निकाल लिया, बस में चड़ते टाइम शायर पर्स में रुपे थे, डॉकुमेंट थी, एक रिंग थी, मेन चीज तो डॉकुमेंट है कितने पैसे थी? पैसे लगवगा आठ हजार रुपे थी, मालवी नगर चोराए पर बस स्टॉप की